namaskar doston, Swagat है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarkari Bharat में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम discuss करने वाले हैं अर्थशास्त्र के बारे में, ECONOMICS पढ़ने वाले हैं। और ये किन स्टूडेंट्स के लिए क्लास है सबसे पहले ये बता दूं, जिन स्टूडेंट्स ने DRDO MTS का फॉर्म भरा है, DRDO MTS में भर्ती होना चाहते हैं, 1817 पदों वाली वैकेंसी में जो स्टूडेंट भर्ती होना चाहते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए ये क्लास बेस्ट है। आपको बता दूं, एसएससी MTS की तैयारी करने वाले, CHSL की तैयारी करने वाले, CGL की तैयारी करने वाले, रेलवे NTPC ग्रुप डी की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स भी इस क्लास को देख सकते हैं, क्योंकि उनके एग्जाम में भी ECONOMICS से यहाँ से एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हो तो आपके एग्जामिनेशन में एक से दो क्वेश्चन फंसने की पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। अब आपको बता दूं, सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो को शेयर जरूर करना अपने दोस्तों के साथ। आप सभी को बता दूं, आपके लिए आपकी डिमांड पर मैथ्स और रीजनिंग की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, वो भी DRDO MTS के स्टूडेंट्स के लिए। जो स्टूडेंट DRDO MTS की तैयारी करते हैं और SSC MTS की तैयारी कर रहे हैं, उन स्टूडेंट्स के लिए इन्हीं के लेवल का, जो लेवल इनका पूछा जाता है उसी लेवल का मैथ्स और रीजनिंग की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। और ये जो क्लासेस हैं ये अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर स्टार्ट हो रही हैं। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ से जाके आप मुझे फॉलो कर लीजिए। जल्दी फॉलो कर लीजिएगा क्योंकि आपके लिए अभी कोर्स फ्री है, बाद में कुछ कह नहीं सकते। ओके, तो अभी आप जाइए, फॉलो कर लीजिए, अभी कुछ दिन तक ये कोर्स फ्री रहेगा और जिसकी पीडीएफ भी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। चलिए तो समय न गवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं आज का टॉपिक है ECONOMICS में। ECONOMICS के अंदर आज का अपना टॉपिक है जीएसटी। जीएसटी से रिलेटेड बातें करने वाले हैं। जीएसटी क्या है, क्या हम पढ़ेंगे इस टॉपिक में। हाँ, जीएसटी क्या है, history of GST, GST type, GST council क्या है, जीएसटी के फायदे और नुकसान क्या हैं, जीएसटी की फुल फॉर्म क्या है, इसे भी पढ़ने वाले हैं, और जीएसटी की टैक्स स्लैब क्या है, जीएसटी से संबंधित इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कौन-कौन से हो सकते हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आपके लिए एक से दो मार्क्स कंप्लीट करते हैं। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखते हैं जीएसटी। देखिए जीएसटी की फुल फॉर्म होती है गुड्स एंड सर्विस टैक्स। क्या होती है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वस्तु एवं सेवा कर कहा जाता है इसको। देखिए DRDO के पिछली बार एग्जाम हुआ था सितंबर 9 का, जिसमें आपसे जीएनपी की फुल फॉर्म पूछी गई थी। क्या पूछी गई थी? जीएनपी। तो इस बार जीडीपी की फुल फॉर्म पूछ सकता है आपको, एनएनपीपी की फुल फॉर्म पूछ सकता है, जीएसटी की फुल फॉर्म पूछ सकता है, तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जीएसटी की फुल फॉर्म क्या होती है? गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वस्तु एवं सेवा कर। अब देखिए वस्तु एवं सेवा कर क्या होता है, ये जो टैक्स होता है कितने प्रकार का होता है। यहाँ पर ट्रेडिंग टैक्स हो सकता है और आपका सर्विस टैक्स हो सकता है। ट्रेडिंग टैक्स क्या होता है? सीएसटी, वैट और ईटी के तहत हो सकता है, और सर्विस टैक्स में ये सारी कंडीशंस आती हैं। एजुकेशन आपका आ सकता है, एजुकेशन आ सकता है आपका, और सर्विस टैक्स खुद होता ही है इसके अंदर, और भी प्रोफेशनल जो वर्क्स हैं वो भी आपके इसके अंदर आते हैं। तो टैक्स, ट्रेडिंग और सर्विस टैक्स दो पार्ट में बट जाता है जीएसटी वाला। ओके, अब बात करते हैं, देखिए जो वैट होता है, वीएटी, सीएसटी होता है, ईटी होता है और एक्साइज ड्यूटी होती है। ये टैक्स आपका सर्विस टैक्स, इंटरटेनमेंट टैक्स और लग्जरी टैक्स, ये टैक्स किस में आते हैं आपका? दो टाइप के टैक्स बताए यहाँ पे, तो सर्विस टैक्स में आ जाता है और ये आता है ट्रेडिंग टैक्स के अंतर्गत। ओके, जीएसटी क्या है? जीएसटी जीएसटी 17 इनडायरेक्ट टैक्स प्लस 23 इसमें सेस होता है। क्या होता है? चलिए आगे देखते हैं। गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वस्तु एवं सेवा कर, इसकी फुल फॉर्म होती है GST is an indirect tax. आपसे क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जाता है कि जीएसटी डायरेक्ट टैक्स है या इनडायरेक्ट टैक्स है। तो जो जीएसटी होता है ये इनडायरेक्ट टैक्स होता है, यानी कि अप्रत्यक्ष कर होता है, डेस्टिनेशन टैक्स भी इसको कहा जा सकता है। भारत में एक इंटीग्रेटेड मार्केट, एकीकृत साझा बाजार डेवलप होगा। जीएसटी से क्या फ़ायदा होगा? देखिए जीएसटी से फुल जीएसटी से जो फ़ायदा होने वाला है वो फ़ायदा, एक सबसे बड़ा फ़ायदा ये है इंटीग्रेटेड मार्केट। इंटीग्रेटेड का मार्केट का मतलब होता है एकीकृत साझा बाजार, यानी कि संपूर्ण देश के अंदर। जैसे पहले क्या होता था कि हर अब अपने यहाँ पे तो राज्य है ना, तो राज्य है जैसे यूपी है, बिहार है, राजस्थान है, एमपी है, महाराष्ट्र है, तो अपनी अपनी जगह पर अपने अपने राज्यों में जो राज्य सरकार होती उनकी अलग अलग टैक्स होते थे। तो टैक्स अलग होने के कारण क्या होता था, मार्केट प्राइस हर चीज़ की अलग होती थी। क्या होती थी? मार्केट प्राइस हर चीज़ की अलग। मान लीजिए कि मैं एक टीवी खरीदने के लिए जा रहा हूँ, तो वो टीवी अगर यहाँ पर चौबीस हज़ार रुपये की मिल रही है तो मान लीजिए बिहार के अंदर वो तेईस हज़ार रुपये की मिल रही है, मान लीजिए राजस्थान के अंदर पच्चीस हज़ार रुपये की मिल रही है, महाराष्ट्र के अंदर मान लीजिए बीस हज़ार की मिल रही है। तो यहाँ पर टैक्स का यहाँ पर डिवाइडेशन हो जाता था। लेकिन अब से जब से जीएसटी आया है तब से इसमें क्या है, क्या फ़ायदा होगा जीएसटी से? इंटीग्रेटेड मार्केट, यानी कि एकीकृत साझा बाजार डेवलप होगा, यानी कि हर स्टेट में जाके आप किसी भी स्टेट में जाओगे तो उसकी जो कॉस्ट होगी वो क्या रहेगी, सभी जगह सेम रहेगी। ओके, आगे चलिए नेक्स्ट देखते हैं हिस्ट्री ऑफ जीएसटी। जीएसटी का इतिहास क्या है? सबसे पहले जीएसटी लागू करने का सुझाव विजय केलकर समिति ने दिया था। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, मान लीजिए इंपॉर्टेंट क्या मैं हंड्रेड टाइम इंपॉर्टेंट लिख दूं तब भी कम है। विजय केलकर समिति ने इसका सुझाव दिया था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन फंसने की संभावना है। जीएसटी का जे सबसे पहले जीएसटी लागू करने का सुझाव किसने दिया था? तो विजय केलकर समिति ने दिया था। संविधान संशोधन करने की जरूरत थी, एक सौ बाईसवां संवैधानिक संशोधन बिल में संसद में लाया गया। जो एक सौ वन ट्वेंटी टू अमेंडमेंट है, एक सौ बाईसवां संविधान संशोधन है, बिल संविधान में लाया गया। ओके, अब ये बिल क्या है इसके बारे में देखते हैं। देखिए ये बिल जो है वो 3 अगस्त 2016 को संसद के लोकसभा के अंतर्गत लाया गया। जो संसद होती है, संसद में दो पार्ट होते हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनी होती है, जिसमें लोकसभा में इस बिल को यानी कि जीएसटी के बिल को संसद के अंदर 3 अगस्त 2016 को लाया गया। इसी को फिर पाँच दिन बाद, फिक्स पाँच दिन बाद 8 अगस्त 2016 को राज्यसभा के अंतर्गत लाया गया मंजूरी के लिए, और ये 15 राज्यों ने इसे पास किया। इसमें सबसे पहले जीएसटी बिल को रेटिफाई और पास असम राज्य ने किया था। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और क्वेश्चन पूछा जा सकता है। जब असम राज्य पहला राज्य है तो उस समय असम के मुख्यमंत्री कौन थे, उस समय असम के मुख्यमंत्री कौन थे जब जीएसटी को पंद्रह राज्यों ने पास किया था? तो सबसे पहले असम राज्य ने पास किया था, तो असम राज्य के मुख्यमंत्री उस समय कौन थे? आपके लिए होमवर्क दे रहा हूँ, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, देखूंगा कौन-कौन इस कमेंट का आंसर देता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है ये भी। ओके, तो पंद्रह राज्यों ने इसे पास किया। सबसे पहले जीएसटी बिल को रेटिफाई और पास असम राज्य ने किया था। रेटिफाई का मतलब होता है एक तरीके से प्रमाणित किया था। राष्ट्रपति के पास इसको 8 सितंबर यानी कि अगस्त के बाद सितंबर 2016 को पहुंचा दिया गया। तो यहाँ से लोकसभा को 3 अगस्त को लाया जाता है, उसके जस्ट 5 दिन बाद 8 अगस्त को यहाँ पर लाया जाता है, और उसके जस्ट 30 डेज बाद 8 सितंबर को कहाँ लाया जाता है? राष्ट्रपति महोदय के पास इसको लाया जाता है। किसके लिए? मंजूरी के लिए। ओके, अब आगे देखते हैं। इस प्रकार 101वां संविधान संशोधन के तहत जीएसटी संविधान में जोड़ा गया और इसे 1 जुलाई 2017 से लागू कर दिया गया। यानी कौन सा अमेंडमेंट हुआ? 101वां अमेंडमेंट हुआ, 101 अमेंडमेंट संविधान संशोधन हुआ। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी पूछा जाएगा आपसे। तो 101वां संविधान संशोधन हुआ और इसको 1 जुलाई 2017 से पारित कर दिया गया, यानी कि ये पारित हो गया 1 जुलाई 2017 से। आगे देखते हैं जीएसटी के टाइप कितने हो सकते हैं। जीएसटी के तीन टाइप का हो सकता है, कौन सा? सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। थ्री टाइप का जीएसटी हो सकता है, सीजीएसटी, एसजीएसटी और आईजीएसटी। सीजीएसटी क्या होता है? केंद्र द्वारा लगाया जाता है ये। सीजीएसटी का मतलब हो गया सेंटर, सेंटर के द्वारा लगाया। सी से आप बोल सकते हो सेंटर जीएसटी। एस का मतलब होता है स्टेट जीएसटी, यानी कि स्टेट के द्वारा, राज्य सरकारों के द्वारा लगाया गया। आईजीएसटी का मतलब होता है इंटीग्रेटेड गुड्स सर्विस टैक्स। और जो आईजीएसटी होता है इसको आर्टिकल 269 ए के अंतर्गत, अनुच्छेद दो सौ उनहत्तर ए के अंतर्गत रखा गया है आईजीएसटी को। अब समझिए, सीजी जो जीएसटी है वो तीन टाइप का हुआ, केंद्र सरकार, राज्य सरकार और integrated goods and service tax हो गया। ओके, चलिए तो आगे देखते हैं जीएसटी के फायदे और नुकसान क्या हैं। देखिए जीएसटी के फायदे ये हैं कि इसमें इंक्रीज इन रेवेन्यू, राजस्व में वृद्धि होगी, number one point. Number one point क्या है? राजस्व में वृद्धि होगी। जीएसटी का सबसे बड़ा फायदा है कि यानी कि राजस्व में वृद्धि होगी, जो सरकार की आय है ये आय क्या होगी? बढ़ेगी। अगर ये बढ़ेगी तो देश की क्या बढ़ेगी? जीडीपी बढ़ेगी। क्या बढ़ेगी? जो जीडीपी बढ़ेगी।
ओके, बिजनेस को करने का प्रोसेस सिंपल होगा, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे। देखिए जीएसटी के दो फायदे, दो फायदे कौन से? इंक्रीज इन रेवेन्यू, राजस्व में वृद्धि। दूसरा क्या है, बिजनेस को करने में प्रोसीजर सिंपल होगा। पहले क्या होता था, हर एक स्टेट के लिए, हर एक स्टेट के लिए, हर एक राज्य के लिए अपना अपना प्रोसीजर होता था, लेकिन अब सेंटर के द्वारा, केंद्र सरकार के द्वारा सिर्फ एक ही प्रोसीजर होगा, वो सभी के सभी राज्यों में लागू होगा। तो बिजनेस को करने का प्रोसीजर इससे क्या होगा, सिंपल होगा, कागजी कार्रवाई थोड़ा सा कम होगी। ओके, नेक्स्ट क्या है, जीडीपी इससे इंक्रीज होगी, जो कि मैं अभी पहले ही बता चुका हूँ। टैक्स चोरी करना ना के बराबर होगा, यानी कि जो टैक्स को चोरी करते थे, टैक्स को चोरी करते थे उनके लिए यहाँ पर मुसीबत हो जाएगी और वो टैक्स चोरी ना के बराबर कर पाएंगे। और जीएसटी चोरी करने वालों को पाँच साल की सज़ा निर्धारित की गई है। देखिए ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो जीएसटी को, जीएसटी की चोरी करता है, जो बंदा जीएसटी की चोरी करेगा उसको पाँच साल तक की सज़ा का निर्धारण किया गया है। तो क्या एग्जाम में पूछा जा सकता है पाँच साल की सज़ा। ओके, जीएसटी की मासिक रिटर्न और वार्षिक रिटर्न का प्रावधान है। आप मासिक रिटर्न भी भर सकते हैं या फिर ईयरली, यानी कि आप क्या है, जो वार्षिक है ईयरली भी भर सकते हो, मंथली और ईयरली दोनों तरीके से भर सकते हो। सारा लेन देन इलेक्ट्रॉनिक मोड के जरिए होगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इलेक्ट्रॉनिक मोड के जरिए होगा। ओके, नेक्स्ट देखते हैं जीएसटी काउंसिल। जीएसटी परिषद क्या है? देखिए संविधान में जीएसटी काउंसिल को एक नए अनुच्छेद 279 ए में रखा गया है और इसी के गठन का प्रावधान किया गया है। जीएसटी जो है, जीएसटी काउंसिल है, इसको आर्टिकल 279 ए में रखा गया है और इसी के गठन के बारे में प्रावधान किया गया है। 12 सितंबर 2016 को इसकी स्थापना की गई, यानी कि 12 सितंबर, 12 सितंबर 2016 को जीएसटी परिषद की स्थापना की जाती है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। संरचना क्या है? देखिए भारत का वित्त मंत्री जो फाइनेंस मिनिस्टर होते हैं, फाइनेंस मिनिस्टर किस आर्टिकल में आते हैं? 280 आर्टिकल में आते हैं। अनुच्छेद 280 में आते हैं। ये भी DRDO के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है। ओके, तो इसके जो भारत का जो वित्त मंत्री होता है, जो फाइनेंस कमीशन, फाइनेंस कमीशन के जो मिनिस्टर होते हैं, मुख्यमंत्री, जो एक तरीके मुख्यमंत्री नहीं, जो मंत्री होता है, वित्त मंत्री होता है, वही इसका क्या होता है, चेयरमैन होता है। केंद्रीय राज्य मंत्री होते हैं और राज्यों के वित्त एवं कर मंत्री इसमें सम्मिलित होते हैं। कुल 33 सदस्य होंगे, यानी कि जो जीएसटी होगी, जीएसटी में कुल कितने सदस्य होंगे? 33 सदस्य होंगे। वेटेज क्या है? थ्री बाई फोर वोट पर इसका डिसीजन मान्य होगा। जीएसटी टैक्स की स्लैब कितनी प्रकार की स्लैब है? चार स्लैब है, बहुत ज़्यादा, एक तरीके से बोल सकता हूँ 101% एग्जाम में आने की संभावना है, क्योंकि ये एग्जाम में पूछा ही जाता है। जीएसटी की कितनी स्लैब है?
चलिए, तो जीएसटी की कितनी स्लैब है? जीएसटी की चार स्लैब हैं। जीएसटी की चार स्लैब होती हैं, एक होती है five percent, twelve percent, eighteen percent, twenty eight percent. GST की जो पहली स्लैब होती है वो पाँच परसेंट की रखी गई है, यानी कि टैक्स वाली। जो दूसरी स्लैब होती है वो बारह परसेंट, तीसरी स्लैब अठारह परसेंट और चौथी स्लैब कितने पे? ट्वेंटी एट परसेंट पे। तो जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है वो तीसरी स्लैब और चौथी स्लैब के बारे में पूछा जाता है। आपसे पूछा जाएगा जीएसटी की स्लैब कौन सी सही है इसमें से, तो अठारह परसेंट ऑप्शन में दे दिया जाएगा, कोई और भी लगा दिया जाएगा। ट्वेंटी एट परसेंट ऑप्शन में दे दिया जाएगा, कोई और भी लगा दिया जाएगा। तो आपको ये याद रखना है। चलिए तो नेक्स्ट नेक्स्ट है जीएसटी के अंदर क्या क्या नहीं है, तो आप समझ सकते हो इसमें शराब, पेट्रोल, डीजल, न्यूट्रल गैस और इलेक्ट्रिसिटी को जीएसटी के बाहर रखा गया है। यानी कि इन पांच चीज़ों को, एक तो शराब को, शराब को, पेट्रोल को, डीजल को, नेचुरल गैसेस को और इलेक्ट्रिसिटी को जीएसटी से बाहर रखा गया है। इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या हैं, महत्वपूर्ण बिंदु क्या हैं, उनको भी समझ लेते हैं। चलिए चलिए तो जीएसटी लागू करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? फ्रांस। और उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ चौवन में 1954 में फ्रांस ने सबसे पहले जीएसटी को लागू किया था विश्व में। वार्षिक टर्नओवर अगर 20 लाख से ज़्यादा है तो जीएसटी रजिस्ट्रेशन और भुगतान करना होगा। यानी कि आपका ईयरली के तौर पर देखा जाए, ईयरली देखा जाए, वार्षिक तौर पर देखा जाए तो अगर आपका टर्नओवर 20 लाख से ज़्यादा है तो आपका जीएसटी रजिस्ट्रेशन और भुगतान आपको करना होगा। कुछ राज्यों के लिए ये सीमा 10 लाख भी रखी गई है, यानी कुछ राज्यों के लिए इसकी सीमा 10 लाख रखी गई है और कुछ राज्यों के लिए इसकी सीमा 20 लाख से ज़्यादा रखी गई है। जीएसटी का पंजीयन संख्या पंद्रह डिजिट का होता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी पूछ सकता है कि जीएसटी की पंजीयन संख्या कितने डिजिट की होती है, तो कुल कितने डिजिट की होती है? पंद्रह डिजिट की होती है। सर्वप्रथम जीएसटी बिल का प्रारूप तैयार करने वाली समिति के अध्यक्ष कौन थे? असीम दास गुप्ता थे। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। असीम दास गुप्ता कौन थे? असीम दास गुप्ता सर्वप्रथम जीएसटी के प्रारूप तैयार करने वाले समिति के अध्यक्ष थे। और किस समिति की आ, किस समिति की सिफारिश पर इसको लाया गया? विजय केलकर समिति की विजय केलकर समिति के सुझाव पर। जीएसटी सुझाव किसने दिया? तो विजय केलकर समिति ने। जीएसटी लागू करने वाला अंतिम राज्य कौन सा है? जम्मू कश्मीर। सबसे पहला कौन सा है? आसाम राज्य है। और सबसे बाद में किसने किया? जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर राज्य ने किया। ओके, तो अभी मैंने इस वीडियो के अंदर आपको जीएसटी के बारे में कंप्लीट डिटेल दे दी, गुड्स एंड सर्विस टैक्स, सेवा, वस्तु एवं सेवा कर के बारे में कंप्लीट डिटेल दे दी। यहाँ से आपके एक से दो नंबर का एग्जाम में डायरेक्ट फंसने की संभावना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को क्या करना है, सबसे पहले लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों से कहिएगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, आपका प्यार मिलता रहेगा, आपका भरोसा अगर मेरे पर रहेगा तो मैं इस प्रकार की वीडियोस लाता रहूँगा। और इसकी एक पंद्रह वीडियो हम करने वाले हैं। आपको बता दूं, अगर आप मैथ्स और रीजनिंग की तैयारी कर रहे हैं तो अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर मेरे को फॉलो कर लीजिएगा, जिसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है।
और वहाँ से आप DRDO के लिए मैथ्स और रीजनिंग कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री, कोई भी चार्ज नहीं देना होगा, पीडीएफ भी आपको बिल्कुल फ्री मिलने वाली है। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।